जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Laksh Singh और आप देख रहे हैं lssinghstudypoint। तो आज हम आप लोगों के लिए लाए हैं भारत की 15वीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के बारे में बहुत ही रोचक जानकारियाँ। तो आइए इन जानकारियों को ग्रहण करते हैं। पहला है कि 21 जुलाई 2022 को द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति चुनाव जीतकर 25 जुलाई 2022 के शपथ के शपथ ग्रहण के साथ ही भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति और देश की 15वीं राष्ट्रपति बन गई। नेक्स्ट, राष्ट्रपति चुनाव में द्रौपदी मुर्मू के प्रतिद्वंदी यानी कि अपोजिशन पार्टी में कौन थे? यशवंत सिन्हा थे। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति चुनाव में वोटों की गिनती कुल 4 राउंड चली थी, जिसमें से कुल मिलाकर चार हज़ार सात सौ चौवन वोट पड़े थे। गिनती के वक्त 4,701 वोट जो थे वैध थे और 53 जो वोट थे अमान्य पाए गए थे। तो इनको कुल वोटों की वैल्यू जो थी 5,28,491 थी। नेक्स्ट, द्रौपदी मुर्मू को कुल 2824 वोट मिले थे, जिनकी वैल्यू 6,76,803 थी। ठीक है, नेक्स्ट है कि यशवंत सिन्हा को कुल 1877 वोट मिले थे, जिनकी वैल्यू 3,80,177 थी। देखते हैं अगला, द्रौपदी मुर्मू प्रतिभा पाटिल के बाद भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी है। द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अंठावन को उड़ीसा के बैदापोसी गांव में हुआ था। यह संथाल समुदाय से ताल्लुक़ रखती हैं। संथाल जो सम, संथाल जो है यह एक समुदाय का नाम है। नेक्स्ट है, इनका पिता का नाम जो है स्वर्गीय बिरंची नारायण टुडू एवं पति का नाम स्वर्गीय श्यामचंद्र मुर्मू है। नेक्स्ट है, इन्होंने रामादेवी महिला कॉलेज यानी भुवनेश्वर उड़ीसा से कला में यानी कि आर्ट्स में स्नातक की पढ़ाई की है। यह वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में भाजपा में शामिल हुई और रायरंगपुर नगर पंचायत की पार्षद के रूप में अपने राजनीतिक कैरियर की शुरुआत की। नेक्स्ट है, भाजपा के टिकट पर रायरंगपुर सीट से दो बार विधायक रह चुकी हैं और द्रौपदी मुर्मू वर्ष 2000 में उड़ीसा सरकार में वाणिज्य और परिवहन राज्य मंत्री यानी कि स्वतंत्र प्रभार बनी। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, उड़ीसा की विधानसभा ने उन्हें वर्ष 2007 के सर्वश्रेष्ठ विधायक के लिए नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। फिर है कि यह वर्ष 2015 से 21 तक झारखंड राज्य की पहली महिला राज्यपाल भी रही हैं। ठीक है, धन्यवाद। मिलते हैं अगले एक नया वीडियो रोचक तथ्य के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें।